हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। कई बार ऐसे दिन आते हैं जिनको देख के लगता है वाह मज़ा आ गया, और आज का दिन शायद ही कुछ ऐसा है क्योंकि Bitcoin ने एक अच्छा मूव लिया है और यहाँ पर बहुत दिनों के बाद में ऐसा लगा कि cryptocurrency के अंदर कुछ मोमेंटम आती दिख रही है। तो Bitcoin का यहाँ से क्या टारगेट हो सकता है वो आपके साथ में शेयर करेंगे। इथीरियम का क्या लगता है, Matic का क्या लगता है, XRP डॉट का क्या लगता है, BNB का क्या लगता है। ये टॉप कॉइन्स हैं जिनके बारे में आप लगातार हमसे पूछ रहे हो, तो वो इस video के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। लेकिन एक छोटा सा काम कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट हो आपको फटाफट से तभी मिल पाएगी जब आप बेल की नोटिफिकेशन के लिए आप रिक्वेस्ट करोगे, बेल को दबा दोगे। और यहाँ पर video पसंद आएगी तो आखिरी में लाइक जरूर करके जाइएगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं स्क्रीन के ऊपर।
दोस्तों, दिवाली का इससे अच्छा तोहफा क्या हो सकता है कि Bitcoin और cryptocurrency market अच्छा कर दे। अभी फेस्टिव सीजन चल रहा है, दिवाली ख़त्म हो चुकी है और आज है गोवर्धन पूजा और यहाँ पर Bitcoin बीस हज़ार डॉलर से ऊपर ट्रेड कर रहा है। इंटरेस्टिंग बात क्या है, बड़े कॉइन्स की बात करता हूँ, खासकर इथीरियम और डॉट की बात करते हैं तो यहाँ पर वो डबल डिजिट के अंदर बढ़े हुए हैं, दस परसेंट से ऊपर यहाँ पर चले गए थे। अब यहाँ पर समझना है Bitcoin को लेके या cryptocurrency market को लेके ये एकदम से हुआ क्या, उसके बहुत सारे फैक्टर हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। लेकिन सबसे पहले आपको जानना है न्यूज़ क्या चल रही है, और उसके लिए तीन बड़ी न्यूज़ हैं जो आपको यहाँ जानना चाहिए। सबसे बड़ी न्यूज़ में से एक है इलॉन मस्क जो है Twitter की डील जो है फ्राइडे तक क्लोज कर सकते हैं। ये बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर ऐसा होता है एक सेंटिमेंट्स cryptocurrency के अंदर भी अच्छे हो सकते हैं, और ख़ासकर Doge कॉइन को लेके। और अगर अभी बात करते हो Doge कॉइन के अंदर भी कुछ मोमेंटम आती दिख रही है, तो Doge कॉइन के अंदर भी एक breakout दिख रहा है, ये भी आपको कवर करेंगे। लेकिन एक बड़ी न्यूज़ है ओवरऑल मार्केट के लिए। लेकिन और उससे भी बड़ी खबर है ऋषि सुनक जो कि यूके के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं और उनको cryptocurrency के लिए प्रो माना जाता है, वो फेवर में रहते हैं। तो उम्मीद की जा रही है आने वाले टाइम के अंदर यूके के अंदर खासकर सीबीडीसी को लेके, cryptocurrency market को लेके पॉजिटिव चीज़ें देखने को मिल सकती है। आपकी नॉलेज बढ़ा दूं, ऋषि सुनक की बात करते हैं, ये ब्रिटिश एशियन या इंडियन आप कह लीजिए फैमिली से बिलोंग करते हैं, हिंदू प्राइम मिनिस्टर हैं। और यहाँ पर एक बड़ी बात आपको बता दूं, शायद ही आपको पता होगी, जो उनकी वाइफ हैं वो हैं नारायण मूर्ति, इन्फोसिस के फाउंडर, आपको पता है ना, उनकी बेटी हैं। और ये टॉप जो है बिजनेस कहते हैं, टॉप अमीरों के अंदर से आते हैं, यूके के अंदर। तो कोई छोटा मोटा नाम नहीं है। तो आने वाले टाइम के अंदर देखते हैं कैसे वो रिलेशन लेते हैं एशिया के साथ में और कैसे cryptocurrency के बारे में करते हैं, ये भी देखना बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। और मात्र बयालीस साल के हैं तो समझ सकते हैं, खासकर अगर सत्तर अस्सी साल की बात करें जो नेताओं से ज़्यादा शायद समझ सकते हैं cryptocurrency और नई टेक्नोलॉजी को। तो एक बड़ी बात ये भी निकल के आई। एक और जो न्यूज़ निकल के आई, कैश ऐप ने ऐड कर दी है Bitcoin लाइटनिंग नेटवर्क की सपोर्ट, यानी कि फटाफट से जो है आप जो है Bitcoin भेज पाओगे किसी को भी। और यहाँ पर आपको बता दूँ, लाखों लोग जो है उसको यूज़ करते हैं कैश ऐप को। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आई जिसने माहौल अच्छा किया। तो ये दो तीन बड़ी न्यूज़ थी जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली cryptocurrency market के सेंटिमेंट्स बढ़ाने में जो है रोल प्ले कर रही थी। लेकिन एक और बड़ी बात जो निकल के आई, DXY Index की बात करते हैं, जो कि पीक पे चला गया था, 113 तक चला गया था, 100 इनफैक्ट 15 तक चला गया था। अब वो थोड़ा ईज आउट होता दिख रहा है और यहाँ पर अब जो है उसके अंदर थोड़ी करेक्शन देखने को मिल रही है, जो कि एक इंटरेस्टिंग बात है। अगर डॉलर थोड़ा सा कम होता है, डॉलर की स्ट्रेंथ थोड़ी कम होती है, तो आप समझ लीजिए ओवरऑल cryptocurrency market हो, स्टॉक मार्केट हो, उसके अंदर स्ट्रेंथ देखने को मिलती है। ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। लेकिन एक और दोस्तों समझना ज़रूरी इसलिए है आपको ये सारी चीज़ें ताकि आप आइडिया लगा सको कि एकदम से माहौल क्यों चेंज हो रहा है, एकदम से कुछ नहीं हो रहा। अगर आपने हमारी वीडियोस देखी होंगी, वेल्स का खेल चल रहा है, बस थोड़ा सा सब्र और चार पाँच दिन पुरानी और BTC कर सकता है खेल। Ether के अंदर क्या बिग न्यूज़ निकल के आई है, Matic के अंदर breakout, तो इन सारी चीज़ों से आपको आइडिया लग सकता है कि ओवरऑल मार्केट के अंदर चल क्या रहा है। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बात है, वेल्स जो है एक्यूमुलेट लगातार कर ही रही थी, रिपोर्ट में भी ये सारी सारी चीज़ें सामने आई थी और हमने भी आपके साथ में यहाँ पे शेयर की थी। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ कि Bitcoin के अंदर क्या खेल चल रहा है, क्या कहानी टेक्निकली चल रही है, तो आपको समझ में आएगा ओवरऑल हमें यहाँ करना क्या चाहिए प्राइस को लेके। अब दोस्तों अगर आप इसको ध्यान से देखते हो तो आपको आइडिया लगेगा कि लगभग 19,700 डॉलर पे इसको resistance मिल रही थी, जैसा हमने पहले शेयर भी किया था, जो कि 50 डेली मूविंग एवरेज वहाँ आ रही थी। दो तीन बार यहाँ पे रिजेक्ट किया और उसके बाद अब यहाँ पे एक breakout लगता दिख रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो आपको देखने की है, अगर आप नोटिस करोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन है उसको इसने breakout किया है, उसके ऊपर क्लोज किया और उसके बाद हम देख रहे हैं सीधा बुम।
ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। कभी भी ट्रेंड लाइन को अगर कुछ चीज़ ब्रेक करती है तो उसके अंदर एक हमें सडन पंप देखने को मिलता है। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें टेक्निकली यहाँ इवेंट हुए। साथ के साथ में अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर, अब इसके लिए resistance क्या है, resistance की बात करते हैं तो लगभग इक्कीस हज़ार डॉलर पे इसको जो है सौ डेली मूविंग एवरेज की जो है resistance यहाँ मिलती है। तो फिलहाल के लिए अभी एक जो है resistance का काम कर सकता है, लेकिन यहाँ पर अभी ये आखिरी हफ्ते के अंदर क्यों मोमेंटम आती दिख रही है, आपको ये और सोचना है। इसको एक बड़ा रीज़न बोला जाता है Halloween स्ट्रेटजी, Halloween Effect. हमने अपनी वीडियो के अंदर भी आपके साथ में ये शेयर किया था कि क्या हो सकता है, क्या होता है Halloween Effect, और आखिरी में हफ्ते में मोमेंटम आती दिख सकती है। और आप सबको दोबारा से मैं रिमाइंड करा दूं, इकतीस अक्टूबर को है वो हैलोवीन मनाया जाता है और हैलोवीन का इफेक्ट, हैलोवीन के आसपास मार्केट हो, स्टॉक मार्केट हो, cryptocurrency market हो, उसके अंदर अमूमन अच्छा होता दिखता है और पहला हफ्ता नवंबर का अच्छा करता दिखता है। तो ये भी एक बड़ा रीज़न है जो अभी हमें देखने को यहाँ पे cryptocurrency market के अंदर अच्छा देखने को मिल रहा है। ओवरऑल अच्छी न्यूज़ आई है, ऊपर से कुछ अगर सीजनैलिटी की बात करें, इवेंट्स की बात करते हैं, उनका जो इफेक्ट पड़ता है वो भी यहाँ पे अच्छा पड़ता है। तो इसकी वजह से ओवरऑल मार्केट के अंदर हमें सेंटिमेंट्स अच्छे होते दिख रहे हैं या Bitcoin के अंदर एक मोमेंटम आती दिख रही है। अगर हम चाहते हैं कि Bitcoin अच्छा करे तो पहला इसका जो इमीडिएट अब resistance है वो है लगभग इक्कीस हज़ार डॉलर। अगर इसके ऊपर जाता है तो ये जो है पहुंच सकता है तेईस हज़ार डॉलर तक, जो कि हम लेके चल रहे हैं कि साढ़े तेईस हज़ार से पच्चीस हज़ार डॉलर। अगर पीछे की हिस्ट्री डाटा को खंगालते हैं तो इसका ये टारगेट होना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा, क्या यहाँ ये पहुँच पाएगा साढ़े तेईस हज़ार से पच्चीस हज़ार डॉलर कि नहीं आने वाले चार पाँच दिनों के अंदर। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इमीडिएट सपोर्ट की, तो फ़िलहाल के लिए जो resistance होते हैं वो दोबारा से अब इनके लिए इमीडिएट सपोर्ट का काम करते हैं। तो लगभग उन्नीस हज़ार सात सौ डॉलर फ़िलहाल के लिए इसको सपोर्ट है। अगर वहाँ नहीं मेंटेन करता है तो फिर ये दोबारा से उन्नीस हज़ार दो सौ डॉलर आ सकता है, लेकिन फ़िलहाल के लिए शॉर्ट टर्म में इसके चांसेस थोड़े यहाँ पे कम लगते हैं। तो Bitcoin को लेके समझ गए हो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स कैसे ट्रेड करना है, और उम्मीद करता हूँ जैसे हमने आपको पहले ही बताया साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर के आसपास आए तो एंट्री लो और बीस हज़ार डॉलर पे आए तो एग्जिट करो, तो हज़ार डेढ़ हज़ार डॉलर का तो आप फ़ायदा लगातार यहाँ पे मार्केट जो दे रही है अपॉर्चुनिटी उसका तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स उठा ही रहे होंगे।
इथीरियम के अंदर जैसा कि हमने आपके साथ में यहाँ शेयर भी किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देख लीजिएगा, 6-7 दिन पुरानी वीडियो है इथीरियम के अंदर बिग न्यूज़, और उसके अंदर हमने आपके साथ में शॉर्ट टर्म targets भी शेयर किए थे। हमने आपको ये बोला भी था कि इसका जो पहला टारगेट है 1420 और दूसरा टारगेट हो सकता है लगभग 1530 डॉलर। उसका रीज़न क्या था कि यहाँ पे 100 जो है एक इम्पॉर्टेंट जो है resistance माना जाता है, 100 डेली मूविंग एवरेज, वो इसके लिए एक resistance का काम कर रहा था। और आप देखोगे यहाँ इसने हिट किया और उसके बाद यहाँ से रिजेक्ट हो गया। तो जैसा कि हमने शॉर्ट टर्म में आपको बताया भी था कि दो आपने एंट्री लेनी है, 1280 डॉलर पे आए तो आप इसके अंदर एंट्री लो, क्योंकि इमीडिएट लगातार सपोर्ट यहाँ मिल रही थी, और 1200 डॉलर आए तो एंट्री मत छोड़ो। तो उम्मीद करता हूँ आपने तब एंट्री ली होगी और आपने उस चीज़ का फ़ायदा उठाया होगा। अब यहाँ क्या करना चाहिए इथीरियम को लेके, इथीरियम की बात करते हैं तो लगभग 1400 से 1380 डॉलर इसके लिए सपोर्ट है, यहाँ बना रहता है तो ऑल गुड। तो फिलहाल के लिए ये जो है इसके लिए resistance है 1525-30 डॉलर का। अगर इसके ऊपर जाता है तो फिर ये अगला टारगेट अपना ट्राई कर सकता है जो कि है इसका 1700 डॉलर के आसपास। तो 1600 से 1700 डॉलर इसका अगला टारगेट हो सकता है अगर ये इससे ऊपर क्लोज कर पाता है। अब बात करते हैं XRP को लेके। XRP की बात करते हैं, दिसंबर के अंदर उम्मीद है कि इसके अंदर जो है इसका केस सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के साथ रिजॉल्व होता दिख सकता है। और यहाँ पर हमने आपको बोला भी था अगर 0.45 डॉलर के नीचे आए तो आप एक्यूमुलेट करते रहो यहाँ पर, क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ अगर लंबे समय के लिए देख रहे हो तो ये अच्छा कर सकता है जिस हिसाब से चीज़ें या एक्यूमुलेशन इसके अंदर डिटेक्ट हो रही है। और अगर आप शॉर्ट टर्म में भी देख रहे हो तो 0.48 से लेके 0.54 का इसका टारगेट हो सकता है। दोस्तों अगर Polkadot की बात करते हैं, जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, हमने अपने Telegram पे भी शेयर किया था, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसलिए कह रहे हैं उसको भी फॉलो कर लीजिए कि यहाँ पर इसके अंदर एक पंप देखने को मिल सकता है। वही चीज़ हुई और इसको ले गई 6.6 डॉलर तक, जो हमारा इसका टारगेट था। ये हमने आपके साथ में Telegram पे शेयर किया हुआ है, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पे फ़िलहाल जो 50 डेली मूविंग एवरेज है वो इसके लिए एक resistance का काम कर रहा है, जो कि आता है साढ़े छः डॉलर पे। अगर उसके पार जाता है तो फिर इसका जो है टारगेट खुलता है 7.2 डॉलर का। फिलहाल के लिए इमीडिएट सपोर्ट जो मिलती है इसको मिलती है 6 डॉलर पे, और यहाँ पर एक अच्छी सपोर्ट 5.55 डॉलर पे इसको मिल रही है। अभी भी आपको 6 डॉलर के आसपास ये मिलता है तो एक्यूमुलेट करते रहिए, लंबे समय के अंदर ये भी आपको एक अच्छा रिटर्न देके जा सकता है। दोस्तों Matic की बात करते हैं तो एक बड़ा इवेंट यहाँ पे होता दिख रहा है, एक breakout हमने ऑलरेडी 6 दिन पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा, उसके अंदर आपको आइडिया लग जाएगा Matic के बारे में हमने ये बात बोली थी। और यहाँ पे Matic के अंदर Golden Cross भी हो रहा है। जब भी 50 जो डेली मूविंग एवरेज की बात करते हैं तो वो 200 डेली मूविंग एवरेज को क्रॉस करती है, तो एक जो है बड़ा इवेंट कहते हैं, Golden Cross कहते हैं।
जो कि अगर टेक्निकली बात करें एक बुलिश पैटर्न होता है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या है, वही चीज़ आपको फ़िलहाल यहाँ होती दिख रही है। और टेक्निकली बात करते हैं 200 की बात करें या 50 डेली मूविंग एवरेज की बात करें, उसके ऊपर ये मेंटेन कर रहा है, तो ये भी एक पॉजिटिव सिग्नल है। अब अगर मैं टारगेट की बात करता हूँ तो क्या इसके टारगेट हो सकते हैं, तो यहाँ पर 1.2 से लेके 1.4 या 1.5 डॉलर्स तक ये जा सकता है अगर ये यहाँ मेंटेन कर पाता है। 0.92 डॉलर ये resistance, 93 डॉलर इसके लिए लगातार resistance का काम कर रहा है। और अगर इसके यहाँ बना रहता है और जिस हिसाब से टेक्निकल सिग्नल मिल रहे हैं, बुलिश सिग्नल मिल रहे हैं, तो इसके अंदर भी एक बड़ा पंप आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों Doge और BNB को लेके भी बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं और इंटरेस्टिंग बात क्या है, Doge कॉइन के अंदर भी हमें यहाँ एक breakout लगता दिख सकता है। और जिस हिसाब से इलॉन मस्क की चीज़ निकल के आ रही है तो आने वाले टाइम के अंदर एक बड़ा पंप इसके अंदर भी हमें देखने को मिल सकता है। और इंटरेस्टिंग बात क्या है, टेक्निकली बात करें तो 50 जो कि इसके लिए लगातार एक resistance बन के आ रहा था डेली मूविंग एवरेज, वो उसके ऊपर ये breakout किया, उसके ऊपर क्लोज किया, फिर 100 को भी ये breakout करने की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ इसके ऊपर क्लोज कर पाता है लगभग zero point six four, zero point zero six four dollar के ऊपर, तो आने वाला इसका टारगेट हो सकता है लगभग zero point zero seven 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 eight dollars तक। तो इस कॉइन के अंदर भी हमें एक पंप देखने को मिल सकता है, एक अच्छा रिटर्न ये भी देखे जा सकता है। अब बात करते हैं BNB। BNB के अंदर भी एक breakout लगता दिख रहा है। अभी 100 डेली मूविंग एवरेज के ऊपर ये क्लोज नहीं कर पाया और आज उसके ऊपर ये अभी फ़िलहाल के लिए ट्रेड कर रहा है। अगर इसके ऊपर यहाँ क्लोज कर पाता है तो इसका अगला टारगेट हो सकता है 295 से 300 डॉलर, और यहाँ से ऊपर जाता है तो इसके अंदर पूरा पोटेंशियल है जो इसका टारगेट आप लेके चल सकते हो 330-335 डॉलर तक ये जा सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर। अगर मैं सपोर्ट की बात करता हूँ तो 276 डॉलर इसको फ़िलहाल के लिए यहाँ सपोर्ट है, और आने वाले टाइम के अंदर 330 से ऊपर जाता है तो ये 380 से 400 डॉलर भी आपको लगता दिख सकता है।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दिया Twitter, Telegram, व्हाट्सएप जहां आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। अभी के लिए विदा लेता हूं, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।